नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। N T A U G C NET विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के सौ प्रमुख कथनों के बारे में हम पढ़ रहे थे और इसमें हमने पहले के इनके जो 25 प्रमुख कथन थे उनके बारे में बात कर ली है। आज हम इनके जो आगे के कथन बचे हुए हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देर के शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। आज के लेक्चर की शुरुआत करने से पहले हम एक बार पीछे हमने अपना पंद्रहवां जो इनका कथन देखा था उसमें लिखा था कि हिंदू समाज में नीची से नीची समझे जाने वाले जाति भी अपने से नीची एक जाति ढूंढ लेती है। जो कथन था ये था हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। तो इसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा कि ये त्रुटिवश यहाँ पर लिख दिया गया है। तो ये वाला कथन किसका था? ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का ना होकर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। अब हम इनका जो कथन छब्बीसवां है देखिए, इससे पहले हमने पच्चीस कर लिए थे। छब्बीसवां इनका जो कथन है वो कहते हैं कि अपने ही सुख दुख के रंग में रंग कर प्रकृति को देखा तो क्या देखा, मनुष्य ही सब कुछ नहीं है, प्रकृति का अपना रूप भी होता है। तो ये वाला कथन इन्होंने अपने हिंदी साहित्य का जो इतिहास है देखिए वहाँ पर इन्होंने लिखा है पृष्ठ संख्या 501। जो मेरे पास पुस्तक है देखिए इनकी जो प्रभात पे, पेपर बैग्स का जो प्रकाशन है ये 2017 का है। तो वहाँ पर इन्होंने इस बुक में जो पृष्ठ संख्या 501 है वहाँ से इसको लिया है और ये ठाकुर जगमोहन के संबंध में इन्होंने बात कही हुई है। आखिर में आपको ये वहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। और इसका जो प्रकरण है देखिए काव्यखंड प्रकरण दो, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने इस कथन को कहा हुआ है कि अपने ही सुख दुख के रंग में रंग कर प्रकृति को देखा तो क्या देखा, मनुष्य ही सब कुछ नहीं है, प्रकृति का अपना रूप भी होता है। नेक्स्ट देखिए सत्ताईसवां, इस पुस्तक या चिंतामणि के बारे में इन्होंने लिखा है। चिंतामणि में इनके जो निबंध संग्रह हैं, ठीक है, वो चिंतामणि नाम से क्या है संग्रहित हैं दो भागों में, चिंतामणि भाग एक और चिंतामणि भाग दो। तो इस पुस्तक में मेरी अंतर यात्रा में पढ़ने वाले कुछ प्रदेश हैं। यात्रा के लिए निकलती रही है बुद्धि पर हृदय का हृदय को भी साथ लेकर। तो ये इन्होंने चिंतामणि जो इनका निबंध संग्रह है उसके बारे में ये बात कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, साहित्य को राजनीति से ऊपर रहना चाहिए, सदा इसके इशारों पर नहीं नाचना चाहिए। तो ये वाला कथन भी किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। नेक्स्ट देखिए, भारतेंदु ने हिंदी साहित्य को एक नए मार्ग पर लाकर खड़ा किया है, वे साहित्य के नए युग के प्रवर्तक थे। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के बारे में भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है। तीसवां है देखिए, छायावाद विलायती अभिव्यंजना का विलायती संस्करण है। तो छायावाद के संदर्भ में अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग तरीके से अपने अपने तरीकों से इसको व्याख्यायित किया है कि छायावाद क्या है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि जो विलायती अभिव्यंजना का ये विलायती संस्करण है। और दूसरी बात इन्होंने कही है देखिए, कामायनी जो है मानवता का रसात्मक महाकाव्य है। तो देखिए यहाँ पर कामायनी को इन्होंने क्या कहा है, मानवता का रसात्मक महाकाव्य कहा है।
तो यहाँ पर जो देखने वाली बात यह है कि कामायनी को जो है देखिए मानव चेतना के विकास का महाकाव्य कहा है। अगर इस तरीके से पूछा जाएगा तो ये कहा है डॉक्टर नगेंद्र ने, मानव चेतना के विकास का महाकाव्य। अगर हम बात करें कामायनी मानवता का रसात्मक महाकाव्य है तो ये बोला है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। अगर हम इस तरीके से देखें कि कामायनी क्या है, कामायनी मानवता का रसात्मक इतिहास है, तो देखिए ये तीनों जो इनकी कोटेशंस हैं अलग अलग विद्वानों की हैं। कामायनी मानवता का रसात्मक इतिहास है, तो इतिहास की बात किसने की थी? ये की थी आपके नंद दुलारे वाजपेयी जी ने। ठीक है, तो अगर मानवता का रसात्मक इतिहास पूछा जाए तो वो किसका होगा? वो होगा नंद दुलारे वाजपेयी का। मानवता का रसात्मक महाकाव्य होगा तो वो होगा आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। अगर इस तरीके से पूछा जाएगा कि मानव चेतना के विकास का महाकाव्य, तो वो किसका है? वो है आपका डॉक्टर नगेंद्र जी का। क्लियर है? तो इस तरीके से आपने इसको याद रखना है कि ये तीनों जो कोटेशंस है देखिए एक दूसरे से मिलती जुलती है, यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। आप चाहें तो इस वीडियो को थोड़ा सा पीछे कर सकते हैं, इसको रिवर्स कर सकते हैं और फिर से एक बार इसको सुन सकते हैं कि किस विद्वान ने क्या कहा है। बत्तीसवीं जो इनकी उक्ति है देखिए, ये कहते हैं उक्ति ही कविता है, उसके भीतर जो अर्थ छिपा रहता है वह स्वतः कविता नहीं है। तो कविता क्या है, जो इनका निबंध है देखिए ये हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल है और बहुत लंबा निबंध है। इसमें जो इन्होंने बातें कही हैं उसकी एक एक पंक्ति अपने आप में ही महत्वपूर्ण है, तो इसलिए इस निबंध को परीक्षा से पहले पढ़ के जाना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो कविता क्या है वहाँ से ये उक्तियाँ इनकी ली गई हैं। नेक्स्ट है देखिए, छायावादी कहे जाने वाले कवियों में महादेवी ही रहस्यवाद के भीतर रहे हैं। तो जैसे ही हम छायावाद के बारे में पढ़ते हैं, महादेवी वर्मा के बारे में इन्होंने जो लिखा है, तो इसका जो पहली ही पंक्ति है देखिए ये कि छायावादी कहे जाने वाले कवियों में महादेवी ही रहस्यवाद के भीतर रही हैं। तो ये इन्होंने महादेवी के संबंध में कहा है। और कई बार परीक्षा में ये प्रश्न पूछा जाता है कि जो छायावाद में जो है रहस्यवाद के भीतर किसको माना जाता है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा, तो किसको है, ये महादेवी वर्मा को ही मानते हैं। नेक्स्ट देखिए, संगीत को काव्य के और काव्य को संगीत के अधिक निकट लाने का सबसे अधिक प्रयास निराला जी ने ही किया है। तो ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के संबंध में इन्होंने बात कही हुई है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो जितने भी हमारे जो छायावादी कवि हैं, ठीक है, चार स्तंभ जो माने जाते हैं, उनके बारे में इन्होंने कुछ न कुछ चीज़ें ज़रूर लिखी हुई हैं और बिल्कुल संक्षिप्त में लिखा है और वहाँ से प्रश्न हर बार पूछने की संभावना रहती है और पूछा गया है। ठीक है, तो इन्होंने इन चारों कवियों के बारे में, कवित्री के बारे में क्या चीज़ें कही हैं वो पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है और ज़्यादा लंबा इन्होंने इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा है। जो जो चीज़ें हैं बहुत महत्वपूर्ण हैं, एक बार उसको रीड करके जाना ज़रूरी है। ठीक है, चौंतीसवां है देखिए, छायावाद शब्द का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए। तो ये वाली उक्ति तो इनकी बहुत महत्वपूर्ण है ही है, ठीक है, और ये आपको किसी भी पुस्तक में मिल जाएगी। एक तो रहस्यवाद के अर्थ में, जहां उसका संबंध काव्य वस्तु से होता है। छायावाद शब्द का दूसरा प्रयोग काव्य शैली या पद्धति के विशेष के व्यापक अर्थ से है। तो ये छायावाद के संबंध में देखिए इन्होंने बहुत ज़्यादा बातें कही हैं, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, विरुद्धों का सामंजस्य कर्म क्षेत्र का सौंदर्य है। तो ये वाली पंक्ति भी कई बार परीक्षा में पूछी जाती है कि ये किसने कहा है, ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने ही कहा है। अगर आपको लगता है दोस्तों कि इन वाले कथनों में मुझसे कुछ त्रुटि रह गई है या किसी अन्य विद्वान के हैं, तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बेझिझक जाके बोल सकते हैं। और ख़ासतौर पर मैं धन्यवाद करना चाहूँगा श्रेया जी का, जिन्होंने मुझे और ये कंफर्म करवाया कि जो कथन नंबर पच्चीस पंद्रहवां था वो shukl का ना होकर किसका था, हजारी प्रसाद द्विवेदी का था। तो साहित्य परिवार की ओर से उनके लिए बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें कंफर्म करवाया। अगला है देखिए, पद्मावत के बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने लिखा है, पूर्वार्ध तो बिल्कुल कल्पित कहानी है और उत्तरार्ध ऐतिहासिक आधार पर है। तो देखिए पद्मावत के बारे में कई बार ये भी पूछा जाता है कि किसने इसको माना है कि इसका पूर्वार्ध बिल्कुल कल्पित और उत्तरार्ध ऐतिहासिक आधार पर है। तो ये बात कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। नेक्स्ट है देखिए, हिंदी साहित्य में श्रृंगार का रसराजत्व यदि किसी ने पूर्ण रूप से दिखाया तो सूर ने। उनकी उमड़ती हुई वागधारा उदाहरण रचने वाले कवियों के समान गिनाए हुए संचारियों से बंधकर चलने वाली नहीं थी। तो ये सूरदास जी के संबंध में इन्होंने बात कही है कि हिंदी साहित्य में श्रृंगार का क्या है, रसराजत्व यदि किसी ने पूर्ण रूप से दिखाया है तो किसने, सूर ने दिखाया है। क्लियर है। सूरदास के बारे में ही देखिए, सूरसागर इनकी जो रचना है उसके बारे में इन्होंने लिखा है कि सूरसागर किसी पहले से चली आती हुई परंपरा का, चाहे वह मौखिक ही रही हो, पूर्ण विकास जान पड़ता है, चलने वाली परंपरा का मूल रूप नहीं। ठीक है, तो ये सूरसागर के संबंध में इन्होंने बात कही है। नेक्स्ट है देखिए, जो कृष्ण भक्त कवि हैं वल्लभाचार्य, तो उनके बारे में ये लिखते हैं कि वल्लभाचार्य ने अपने पुष्टि मार्ग का प्रवर्तन बहुत कुछ देश काल देखकर किया है। तो ये वल्लभाचार्य के संबंध में कहा है। तो यहाँ से आप देख रहे होंगे कि हर एक जो हमारे रचनाकार हुए हैं उनके बारे में इन्होंने कुछ ना कुछ चीज़ें कही हैं। तो इसीलिए इनको क्या कहा जाता है कि हिंदी साहित्य में ये एक सेंटा क्लॉज हैं। ठीक है ना। अगला है सूरदास के बारे में देखिए, सूर की बड़ी भारी विशेषता है नवीन प्रसंगों की उद्भावना, प्रसंगोद्भावना करने वाली ऐसी प्रतिभा जिसे हम तुलसी में नहीं पाते। तो देखिए सूरदास के बारे में ये कहते हैं कि इनकी ये क्या है विशेषता है, नए नए प्रसंगों को उद्घाटित करना। ठीक है, और प्रसंगोद्भावना करने वाली ऐसी प्रतिभा जो है सूरदास में, सॉरी तुलसीदास में हम नहीं पाते हैं। तो ये बात भी इन्होंने सूर के संबंध में कही है शुक्ल जी ने। ठीक है, केशव के बारे में ये लिखते हैं कि केशव को कवि हृदय नहीं मिला था, उनमें वह सरलता, सहृदयता व भावुकता भी न थी जो एक कवि में होनी चाहिए। तो देखिए इसीलिए इनको क्या कहा था इन्होंने, कठिन काव्य का प्रेत कहा था केशव जी को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो इसलिए ये कहते हैं कि उनको क्या था, कवि हृदय नहीं मिला था।
ठीक है, फोर्टी थर्ड है देखिए, शुद्ध ब्रजभाषा का जो चलतापन और सफाई रसखान और घनानंद की रचनाओं में है वह अन्यत्र दुर्लभ है। तो देखिए जहाँ पर रसखान के बारे में इन्होंने लिखा है हिंदी साहित्य इतिहास की पुस्तक में, वहाँ पर इन्होंने ये बात कही है कि जो ब्रजभाषा का चलतापन और सफाई जो है वो किसकी रचनाओं में मिलती है, रसखान और घनानंद की रचनाओं में है, वह दूसरी जगह देखने को नहीं मिलती है। तो रसखान के बारे में इन्होंने लगभग पचास लाइन्स भी नहीं लिखी होंगी, तो वहाँ पर इन्होंने ये बात इसको कही हुई है और ये परीक्षा में पूछी गई है। ठीक है, तो मतलब आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास इतनी महत्वपूर्ण पुस्तक है कि अगर उसके हम बीस के पेज भी पढ़ लेंगे तो कहीं ना कहीं एक आधा प्रश्न वहाँ से भी आपको मिल ही जाएगा कि ये पूछा गया है, तो इसलिए वो बहुत ज़रूरी है पढ़ना। आगे देखिए फोर्टी फोर्थ इनका जो कथन है, ये कहते हैं कि भक्ति धर्म की रसात्मक अनुभूति है। तो इस वाली जो पंक्ति को भी है पूछा जाता है, चाहे मिलान के लिए पूछें चाहे सीधी पूछ ली जाए कि ये किसकी है, इस तरीके से इसको पूछा जा सकता है। भक्ति के संबंध में इन्होंने ये बात कही है। ठीक है, श्रद्धा और भक्ति जो इनका क्या है निबंध है, उसमें ये पंक्तियां हैं। नेक्स्ट देखिए, बैर क्रोध का अचार या मुरब्बा है। तो ये क्रोध जो इनका निबंध है उससे ली गई है कि ये बैर को क्या मानते हैं, क्रोध का अचार या मुरब्बा मानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, भक्ति का स्थान जहां मानव हृदय में है वही श्रद्धा और प्रेम के संयोग से उसका प्रादुर्भाव होता है। तो इसलिए इनको इन्होंने क्या कहा था कि श्रद्धा और प्रेम से ही क्या होता है, भक्ति का आविर्भाव होता है। ठीक है, श्रद्धा और प्रेम के नाम से ही भक्ति बनती है। तो ये बात किसने कही है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कही है। नेक्स्ट इनका कथन देखिए, लोभियों का दमन योगियों के दमन से भी किसी प्रकार कम नहीं होता। तो ये वाली पंक्तियां इन्होंने लोभ और प्रीति जो इनका निबंध है देखिए उससे ली गई हैं ये कि लोभियों का दमन योगियों के दमन से भी किसी प्रकार कम नहीं होता। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। हृदय की इसी मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती है उसे कविता कहते हैं। इस साधना को हम भावयोग कहते हैं और कर्मयोग एवं ज्ञान योग का समकक्ष मानते हैं। तो ये वाली पंक्तियां भी इन्होंने कहाँ से लिए, देखिए कविता क्या है इनका जो निबंध है उससे ये वाली पंक्तियां ली गई हैं कि आत्मा की मुक्त अवस्था ज्ञान दशा कहलाती है और हृदय की मुक्त अवस्था क्या कहलाती है, रस दशा कहलाती है। और इसी मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती है उसे क्या कहते हैं, कविता कहते हैं। तो कविता क्या है निबंध की ये महत्वपूर्ण पंक्तियों में से मानी जाती है। नेक्स्ट है देखिए उनचासवां, जिस प्रकार जगत अनेक रूपात्मक है उसी प्रकार हमारा हृदय भी अनेक भावात्मक है। तो ये वाली पंक्तियां भी किसकी हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की हैं। नेक्स्ट है देखिए, ज्यों-ज्यों हमारी वृत्तियों पर सभ्यता के नए-नए आवरण चढ़ते जाएंगे, त्यों-त्यों एक ओर कविता की आवश्यकता बढ़ती जाएगी, दूसरी ओर कवि कर्म और कठिन होता जाएगा। ठीक है, तो ये वाली पंक्तियां भी बहुत महत्वपूर्ण है इनकी, है ना, कि जैसे जैसे हमारी वृत्तियों पर सभ्यता के नए नए आवरण चढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे क्या होगा कि एक और कविता की आवश्यकता बढ़ती जाएगी, और लेकिन जो कवि कर्म है वो क्या है, वो एक तरीके से कठिन होता जाएगा। क्लियर है ना? ठीक है, नेक्स्ट देखिए, काव्य में अर्थ ग्रहण मात्र से काम नहीं चलता, बिंब ग्रहण अपेक्षित होता है। यह बिंब ग्रहण निर्दिष्ट, गोचर और मूर्त विषय का ही हो सकता है। ठीक है, तो ये वाली बात भी किसने कही है? ये कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। कविता क्या है निबंध से ही ये वाली पंक्तियां भी ली गई हैं। क्लियर है। अगला है देखिए, नाद सौंदर्य से कविता की आयु बढ़ती है। तो कई बार ये वाली पंक्ति भी पूछी जाती है कि ये किसकी है, ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने ही कही है कि नाद सौंदर्य से कविता की आयु बढ़ती है। ठीक है, कई बार ये स्थापना और तर्क में भी पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो स्थापना और तर्क के बारे में हम एक स्पेशल वीडियो आपके लिए लेके आएंगे परीक्षा से ठीक पहले। आप बस यूं ही बने रहिए Hindi Sahitya Warta के साथ और इसी तरीके से अपने जो फीडबैक है वो देते रहिए ताकि हमारा हौसला भी बढ़ता रहे। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, वह व्यवस्था या वृत्ति जिससे लोक में मंगल का विधान होता है, अभ्युदय की सिद्धि होती है, वही क्या है? धर्म है। ठीक है, तो देखिए इनका जो एक निबंध है लोकमंगल की साधना अवस्था, तो वहां से ये वाली पंक्तियां ली गई है कि वह व्यवस्था या वृत्ति जिससे लोक में मंगल का विधान होता है, अभ्युदय की सिद्धि होती है, वही क्या है? धर्म है। क्लियर है। अगला है देखिए, अध्यात्म शब्द की मेरी समझ में काव्य या कला के क्षेत्र में कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये वाली बात भी किसने कही है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कही है। लोक हृदय में लीन होने की दशा का नाम रसदशा है। तो ये वाली पंक्ति कहीं ना कहीं पहले वाली जो पंक्ति हमने पढ़ ली थी वहाँ पर भी ये बात इन्होंने कही है कि लोक हृदय में लीन होने की दशा का नाम ही क्या है? रसदशा है। 55 देखिए, बिंब जब होगा तब विशेष या व्यक्ति का ही होगा, सामान्य या जाति का नहीं। ठीक है, तो बिंब के ऊपर इन्होंने बात कही है। देखिए बिंब किस चीज़ का होगा, जब होगा तब विशेष या व्यक्ति का ही होगा, सामान्य जाति का नहीं होगा। ठीक है, तो ये भी शुक्ल जी कहते हैं। श्रद्धा और प्रेम के योग का नाम भक्ति है, ये हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट देखिए, प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना जा सकता है। हम जैसे ही हिंदी साहित्य इतिहास इनकी जो पुस्तक खोलते हैं, पहला जो पेज आता है इनका वो आता है काल विभाग का। ठीक है, उसके बाद तुरंत जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं तो वहीं पर हमें ये वाली पंक्ति इनकी मिल जाती है कि प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना जा सकता है, है ना। तो ये वाली पंक्तियाँ भी बहुत महत्वपूर्ण हैं, परीक्षा में इनको भी पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, हिंदी साहित्य का आदिकाल 1050 से लेकर के संवत 1375 तक, अर्थात महाराजा भोज के समय से लेकर हमीर देव के समय के कुछ पीछे तक माना जा सकता है। तो ये बात भी shukl जी ने कही है, जहां पर इन्होंने काल विभाग किया हुआ है। ठीक है ना। आगे है देखिए, सिद्धों की उद्धत रचनाओं की भाषा देशभाषा मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी को पुरानी हिंदी की काव्य भाषा है। ठीक है, तो ये सिद्धों के बारे में इन्होंने लिखा हुआ है कि उनकी जो रचनाओं की भाषा क्या है, देशभाषा मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी की काव्य भाषा है। क्लियर है। नेक्स्ट है देखिए, पुरानी हिंदी की व्यापक काव्य भाषा का ढांचा शौरसैनी प्रसूत अपभ्रंश अर्थात ब्रज और खड़ी बोली जो पश्चिमी हिंदी है का था। ठीक है, तो पुरानी हिंदी का जो व्यापक काव्य भाषा का ढांचा किससे है, शौरसैनी प्रसूत अपभ्रंश अर्थात ब्रज और खड़ी बोली का था। क्लियर है। तो ये बात भी इन्होंने किसने कही है, पुरानी हिंदी के संबंध में। और कई बार परीक्षा में ये पूछा जाता है कि हिंदी को जो पुरानी हिंदी नाम किसने दिया है, एक तो इन्होंने दिया है, दूसरा आपका चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने, उन्होंने भी क्या कहा है, पुरानी हिंदी कहा है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, वीरगीत परंपरा का प्राचीनतम ग्रंथ बीसलदेव रासो है। तो बीसलदेव रासो को प्राचीनतम ग्रंथ किसने माना है वीरगीत परंपरा का, ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने माना है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, चंद्रबरदाई हिंदी के प्रथम महाकवि माने जाते हैं और इनका पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य है। तो देखिए, पृथ्वीराज रासो को यह क्या मानते हैं, हिंदी का प्रथम महाकाव्य मानते हैं, और चंद्रबरदाई को क्या मानते हैं, हिंदी के प्रथम महाकवि। तो ये भी shukl जी मानते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है ये वाली बात भी। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, निर्गुण मार्ग के निर्दिष्ट प्रवर्तक कबीर दास ही थे। तो ये कबीर के संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, कबीर की वचनावली की सबसे प्राचीनतम प्रति सन 1512 ईस्वी की लिखी है। तो ये बात भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कही है। इनका अगला जो कथन है देखिए, इसमें कोई संदेह नहीं कि कबीर ने ठीक मौके पर जनता के उस बड़े भाग को संभाला जो नाथपंथियों के प्रभाव से प्रेम भाव और भक्ति रस से शून्य शुष्क पड़ता जा रहा था। क्लियर है। तो देखिए, कबीरदास जी के बारे में इन्होंने बहुत सारी चीज़ें कही हुई हैं कि कबीर ने क्या किया, ठीक मौके पर जनता के उस भाग को संभाला जो नाथपंथियों के प्रभाव से भक्ति रस से क्या है, शून्य शुष्क पड़ता जा रहा था। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, कबीर के बारे में ही ये कहते हैं कि कबीर ने भारतीय ब्रह्मवाद के साथ सूफियों के भावात्मक रहस्यवाद, हठयोगियों के साधनात्मक रहस्यवाद और वैष्णवों के अहिंसावाद तथा प्रपत्तिवाद का मेल करके अपना पंथ खड़ा किया। ठीक है, तो कबीर पंथ के बारे में इन्होंने यहाँ पर बात की है कि कबीर ने किस किस चीज़ के साथ साधनात्मक रहस्यवाद वैष्णव के वैष्णवों के अहिंसावाद तथा प्रपत्तिवाद का मेल करके क्या है, अपना पंथ खड़ा किया है। तो ये बात भी shukl जी कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, भाषा बहुत परिष्कृत और परिमार्जित न होने पर भी कबीर की उक्तियों में कहीं कहीं विलक्षण प्रभाव और चमत्कार है। प्रतिभा उनमें बड़ी प्रखर थी, इसमें संदेह नहीं है। तो ये वाली पंक्तियां भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कबीरदास जी के संबंध में कही हैं। 68 है देखिए, कबीर ने केवल भिन्न प्रतीत होती हुई परोक्ष सत्ता की एकता का आभास दिया था, प्रत्यक्ष जीवन की एकता का दृश्य सामने रखने की आवश्यकता बनी थी, यह जायसी द्वारा पूरी हुई। तो देखिए जायसी के संबंध में ये बात इन्होंने कही है कि कबीर ने जो भिन्न प्रतीत होती हुई परोक्ष सत्ता की एकता का आभास दिया और प्रत्यक्ष जीवन की एकता का दृश्य सामने रखने की आवश्यकता बनी थी, और यही किसके द्वारा पूरी हुई, जायसी के द्वारा पूरी हुई। ठीक है, 69 है देखिए, हिंदी काव्य की प्रौढ़ता के युग का आरंभ गोस्वामी तुलसीदास द्वारा हुआ है। तो ये वाली पंक्तियां भी shukl जी कहते हैं गोस्वामी तुलसीदास के संबंध में कि हिंदी काव्य में जो प्रौढ़ता के युग का आरंभ किससे माना जाता है, तुलसीदास के द्वारा माना जाता है। ठीक है, आज हम इस लेक्चर में 70 तक इनके जो प्रमुख कथन है वो करेंगे, आगे के जो 30 है वो हम अपना जो लेक्चर अगले दिन लेके आएंगे उसमें कंप्लीट करेंगे। तो आखिरी देख लेते हैं कि तुलसीदास के संबंध में ये क्या कहते हैं। ये कहते हैं कि तुलसीदास की वाणी की पहुंच मनुष्य के सारे भावों और व्यवहारों तक है। ठीक है, तो ये कहते हैं कि जो तुलसीदास की वाणी है देखिए वो कहाँ तक है, मनुष्य के सारे भाव और जो व्यवहार हैं वहाँ तक हैं। इसीलिए ये क्या मानते हैं कि जो गोस्वामी तुलसीदास हैं वो अपना स्थान सबसे ऊंचा, उन, उनका स्थान ये मानते हैं हिंदी साहित्य में, जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो ये थे हमारे जो 25 से लेकर के 70 तक जो इनके प्रमुख कथन थे वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपको लगता है कि इनमें से कुछ एक कथन अन्य विद्वानों के हैं, हो सकता है मुझसे गलती हो गई हो, तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।